अलिगड के टपल इलाके में धाय साल की बच्ची की निर्मम हत्या के मामले में पुलिस से दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है हत्या का आरोपी जाहिद बच्ची के पिता बनवारी का पडूसी है बच्ची के पिता ने उसे 10,000 रुपे करज लिया था लेकिन वो उसे चुका नहीं पाया तो आरोपियों ने उसकी बेटी को अगवा कर लिया तीन दिन बाद मासूम बच्ची का शव घर के पास कूड़ा घर में पड़ा मिला पोस्मॉर्टम रिपोर्ट के अनुसार बच्ची की हत्या गला घोट कर की गई है दो दिन की जाच परतार के बाद पुलिस से जाहिद और उसके साथ ही असलम को गिरफ्तार किया है वही पूश्टाच में सच्चा ही सामने आने पर पुलिस से दोनों आरोपियों को जेल भिज दिया है आरोपि जाहिद और असलम का बच्ची के पिता से पैसो को लेकर लेंदेन को लेकर विवाद हुआ था ये दोनों लोग मजदूर हैं और विवाद के बाद जाहिद ने बच्ची के पिता को धम की दी थी उन्होंने बताये कि पुलिस से जाहिद को हिरासत में लेकर पूश्टाच की तो उसने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है उससे बताये कि उस्ते अपने साथ ही असलम के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया था SSP ने बताये कि इन दोनों पर रास्तिय सुरक्षा कानून के तहट कारवाई की जाएगी फिलालिस से बुलिटेन में इतना ही देश-दुनिया के तबायम खबरों के लिए आप बने रहे है लाइव टुडे के साथ कर दो दो से बुलिटेन दो साथ